तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप भी इस तरह का अपना aadhaar card download करना चाहते हैं तो इस वीडियो क्लास तक देखते रहिए। हम बताने वाले हैं कि आप इस तरह के aadhaar card को डाउनलोड कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। आखिर इस तरह का aadhaar card आपको किस तरह से दोबारा मिलेगा। जी हाँ, दोबारा मिलेगा। मान लीजिए आपका ओरिजिनल aadhaar card खो चुका है तो कैसे मिलेगा, और साथ ही साथ अगर आपका मोबाइल नंबर जो कि अपने aadhaar card में आपने रजिस्टर करा रखा है वो भी खो चुका है तो आखिर किस तरह से आपको आपका aadhaar card मिलेगा, सारा डिटेल इस वीडियो में आपको देने वाले हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम chandraprakashsahagal और आप लोग देख रहे हैं Technical Sahagal. तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ठंडी बढ़ गई है।
टेक्नोलॉजी से जुड़ी हर एक जानकारी पाएं सच्चाई के साथ। सब्सक्राइब करें Technical Sahagal चैनल को और इस घंटे को दबाएं, ये बिल्कुल फ्री है।
तो जैसा कि दोस्तों हमारे चैनल पे गिव कॉन्टेस्ट चल रहा है दोस्तों, गिव कॉन्टेस्ट पर क्लब को करना है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है और technical Sehgal dot com forward slash give registration कर देना है। और साथ साथ दोस्तों अगर आप अपने अर्निंग डबल करना चाहते हैं तो हम चलिए यूआरएल सॉफ्टवेयर की कोडिंग, जिसका रजिस्ट्रेशन वीडियो डिस्क्रिप्शन में चल रहा है, जल्दी जल्दी रजिस्ट्रेशन कर दीजिए। टॉपिक पे वीडियो बन चुका है और आपको कोडिंग प्रोवाइड हो रही है। तो इसके लिए दोस्तों आते हैं आप अपने लैपटॉप में और यहाँ पे आप जो है अपने मोबाइल भी यूज़ कर रहे हैं तो उसके लिए आप जो है गूगल ओपन कर लीजिए अपने ब्राउजर में, और ओपन करने के बाद तीन डॉट यहाँ पे आपको देखने को मिला, प्रेस करिएगा। प्रेस करेंगे तो यहाँ पे ओपन होगा, तो आपको यहाँ पे रिक्वेस्ट टू डेस्कटॉप दिखेगा, प्रेस कर दीजिएगा तो डेस्कटॉप वर्जन में ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे आपको सिंपली सर्च करना है आधार, ठीक है, आधार सर्च करिए, आपको aadhaar card की ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाएगी। देखिए you I D A I की वेबसाइट मिल गई, प्रेस करिए यहाँ पे, और यहाँ पे प्रेस करते ही दोस्तों ये देख सकते हैं आप aadhaar card की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं। और नीचे आएंगे तो दोस्तों Aadhaar enrolment, Aadhaar update, Aadhaar services आपको देखने को मिलेगी। और यहीं पे दोस्तों आपको आधार और ऑर्डर आधार रीप्रिंट ये है, ये देख सकते हैं, ये वाला ऑप्शन आप देख रहे हैं, इसी पे प्रेस कर दीजिए ऑर्डर आधार रीप्रिंट। यहाँ पे प्रेस करेंगे तो दोस्तों ये पेड सर्विस है और यहाँ पे आपको पचास रुपये देने हैं और आपका ये वाला aadhaar card इसी तरह से जो है सेम टू सेम यही वाला aadhaar card आपके पास आ जाएगा। और कैसे आएगा, यहाँ पे लिखा हुआ है कि इंडियन पोस्ट के थ्रू आएगा। जी हाँ, इंडियन पोस्ट के थ्रू, वो भी पाँच दिनों के अंदर। जी हाँ, five working days, working day होना चाहिए और ये चलाएगा। और यहाँ पे आपकी अगर मोबाइल नंबर खो गया है, जी हाँ, आपने इसमें जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड आपने करा रखा है वो खो गया, कोई दिक्कत नहीं, फिर भी आपका aadhaar card आ जाएगा ओरिजिनल वाला। यहाँ पे देख सकते हैं आपको अपना aadhaar card लिखना है और यहाँ पे वर्चुअल I D भी है तो आप अपना aadhaar card लिखिएगा। और यहाँ पे ये कोड लिखने के बाद देखिए ये रिक्वेस्ट ओ टी पी, यहाँ पे देखिए दो चेक बॉक्स हैं, if you have not registered mobile number please check box, यानी कि अगर आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर खो गया है तो यहाँ पे प्रेस करना है और यहाँ पे कोई एक नंबर दे देना है, कोई भी नंबर ए टू जेड, बस नंबर ऑन होना चाहिए मैसेज आने के लिए। तो बस यहाँ पे मैसेज लिखा, O T P I, O T P enter किया और आप जो है पचास रुपये ऑर्डर देने पड़ेंगे आपको। आप जो है ऑनलाइन बैंकिंग से दे दीजिए, चाहे आप जो है डेबिट कार्ड से दे दीजिए, क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन शायद पता नहीं, मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ आप जो है दे पाएंगे, ए टी एम और पिन से भी दे पाएंगे। मैंने ऑर्डर नहीं किया, लेकिन हाँ प्रोसेस यही है, आप जो है ऑर्डर कर लीजिए, क्योंकि मेरा खुद का ओरिजिनल aadhaar card है और मैं खोया भी नहीं हूँ। और आप भी अपना aadhaar card संभाल के रखिए, नहीं पचास रुपये देने पड़ जाएंगे। तो ऐसे में पचास रुपये बचा लीजिए, aadhaar card मत खोआइए। और मोबाइल नंबर खो गया है तो मंगा लीजिएगा। मोबाइल नंबर चेंज करने के लिए आपको aadhaar card की आ, उसको क्या कहते हैं, सर्विस सेंटर जाना होगा। aadhaar card का ऑफिस खोज लीजिएगा, वहाँ जाइएगा, वहाँ पे आपको अपना आधार दे जाइएगा, खुद ही जाइएगा तभी चेंज होगा, क्योंकि वहाँ बायोमेट्रिक लगाते हैं, आपकी थंब लगाएंगे और आंखों की रेटिना लेंगे और then उसे एडिट करेंगे और आपके aadhaar card में नंबर जो है चेंज कर देंगे। खुद नहीं चेंज कर सकते हैं, एड्रेस खुद कर सकते हैं, होगा कि नहीं होगा एड्रेस, मेरा एड्रेस परफेक्ट है, आप जो है चेक करिएगा, एड्रेस भी चेंज हो जाएगा ऑनलाइन। लेकिन एड्रेस चेंज हो जाएगा तो आपको ये चाहिए ही चाहिए, तो उसके लिए भी आप जो है आधार सेंटर चले जाइएगा। दस बीस पचास रुपए तक लेते हैं आधार सेंटर वाले, वैसे तो फ्री वाला काम है लेकिन पचास रुपये लेते हैं, आपका काम हो जाएगा। और पचास रुपये लगा के आप खुद से मंगा लीजिएगा, खुद से मंगाइएगा। और जो है सर्विस सेंटर या आधार साइबर कैफ़े जाएंगे तो वो पचास रुपये इसका लेंगे और उसका ट्रांजैक्शन फीस पाँच दस रुपया ले लेंगे, कुल मिला के वो सौ रुपये आपसे ले लेंगे और आपका आएगा। खुद ही कर लीजिएगा। मोबाइल उठाइए, मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र में जाइए, आधार लिखिए, आधार लिखेंगे तो you I D A I की वेबसाइट पे पहुंच जाएंगे। बस वहां पहुंचे तो आपको ये तीन ऑप्शन स्क्रीन पे देखिए, ये तीन ऑप्शन दिख रहे हैं, इस पर प्रेस कर दीजिए। बस यहाँ आ गए आधार रिप्रिंट, और यहाँ पे अपना आधार लिखिए, सिक्योरिटी कोड लिखिए और ये करिए और यहाँ पे लिखिए, सेंड ओ टी पी करिए, ओ टी पी यहाँ फिल करिए, सबमिट करिए। जब सबमिट करेंगे तो ऑटोमेटिक आ जाएगा पैसे सबमिट करने वाला ऑप्शन। जो भी ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है, ए टी एम पिन हो या फिर डेबिट कार्ड हो, उससे जिससे भी आपको पे करना है पे कर दीजिए। पे होते ही पाँच दिन के अंदर बाई पोस्ट इंडियन पोस्ट आ जाएगा। तो दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट करके बताएं आपके एरिया में कितनी ठंडी है। हमारे यहाँ सत्रह डिग्री है। तो दोस्तों मिलेंगे अपने दीजिए जय हिंद, वंदे मातरम।